बेगुसराय में एक पती ने अपनी ही गर्बवती पत्नी की पीट-पीट कर और फासी लगा कर हत्या कर दी घटना तेगड़ा थाना के दनियालपूर गाउ की हैं बताया जाता है कि दनियालपूर गाउ के मौलवी बरसात तोला में मौहमद रफीक ने अपने गर्बवती पत्नी नगीमा बेगम की पीट-पीट कर और फासी लगा कर हत्या कर दी घटना के संबंद में बताया जाता है कि दोनों पती-पत्नी के बीच लगातार विवाद चल रहा था कल रात भी दोनों के बीच विवाद और मार पीट हुई थी सुबह फिर विवाद के बाद नगीमा बेगम की हत्या कर दी गई घटना की सूचना पर तेगड़ा थाना प अधार ससूर देवर एक पगल में आर आदमी है रुस्तम्या वो उसको भी पंचेति चेर में अनसाहिब कन हुआ है मारते मारते इसको मार दिया रात के घटना हो जो करत 59 वर्म मैं यह सफेर इसको न तो करा सबेर में भी इसको हम उठाकर रखे हैं, दस मिला तम यहां से हम पैखाना चला गिया, इतना टेम में इलर का मार दिया अधार में इसको मार पीट किया है और मार पीट करने से हथे हम पीट पीट करने से हथे हम प्रपीट के हाप्या है आइसा बताया गा रहा है, पती को हम ले पकर लिया है और हम संधान ने जो बाते तक्षाए लिए, करवाई की जाएगी झाल